नमस्कार आप देख रहे हैं दरभंगा का निस्पक्ष बेव नीज चनल डीबिन टीबी आईए आज की एक चर्चित ख़वर पर नज़र डालते हैं बियाईपी पार्टी के रास्टी अध्यक्ष मुकेस सहनी ने पुलीस पर बरस्टा चार का आरोप लगाया है तो वहीं दरभंगा एसेसपी ने कहा है कि जाच में सही पाये जाने पर दोसी अधिकारी के उपर कारवाई की जाएगी दरसल 23 मार्च को बिरॉल थाना के पुलीस ने कुसेस्वर अस्थान जा रहे टेंपू को जब्त किया था टेंपू चोड़ने के एवज में पुलीस पतादिकारी 15,000 रूपय की डिमांड करने लगी जिसके बाद पुलीस और टेंपू मालिक के बीच बारचित में 10,000 रूपया देने पर टेंपू चोड़ने की बात हुई लेकिन लॉगड़न होने के कारण जब पैसे की बेवस्था नहीं हुई तो टेंपू मालिक ने इस बात की जानकारी वियाईपी पार्टी के रास्टी अध्यक्ष मुकेस सहनी को दिया जिसके बाद खुद ही मुकेस सनी बिरोल थाना पहुँचे और थाना अध्यक्ष के टेवर पर 10,000 रूपया रखकर उन्हें चालक का जब टेंपू छोड़ने को कहा गया हलाकी थाना अध्यक्ष ने रूपया लेने से इनकार करते हुए रूपय की मांग को जूटी बताई दरसल सारसा जिला के महरवार निवासी सुरेश मुकिया टेंपू चला कर सापड़िवार कुसेसर अस्थान जा रहे थे इसी बीच बिरॉल पुलिस ने गस्ती के दौरान टेंपू पकर लिया टेंपू पकरने के बाद सुरेश से पुलिस 15,000 रूपय की मांग करने लगी जिसे देने में टेंपू चालक सहमालिक देने में असमर्थ जताई जिसके बाद पिछले डेर मां से पुलिस सुरेश को थाना का चकर लगबाती रही इसी बीच 7 में को पुलिस ने 10,000 से कम से टेंपू नहीं छोड़ने की बाद कहकर सुरेश को थाने से भगा दिया तब सुरेश ने गाउ में रह रहे बियाईपी के रास्टिये अध्यक्ष के पास गोहार लगाई बियाईपी के रास्टिये अध्यक्ष मुकेस सहनी ने बिरौल पुलिस पर भरस्टाचार का आरोप लगाते हुए कहा है कि बाहन जप्ती का भया दिखा कर मोटी रकम की अवैद बसूली करने की सिकायत उन्होंने डियेम, एसेसपी, डीजीपी, सीएम को पत्र लिख कर कारवाई की मांग की है वही मुकेस सहनी ने आरोप लगाया है बिना रूप्या पुलिस कोई काम नहीं करती एक टेंपू चालत से इतनी बड़ी रकम मांग करना पुलिस पर सरकार का इकबाल समाप्थ हो गया है वहीं उन्होंने कहा है कि मामला बढ़ता देख थाना अध्यच ने आनन फानन में बैक डेट में टेंपू जप्त करने का पत्र एसडियो को भेजा लेकिन थाना अध्यच की या चला की काम नहीं आई चूकि एसडियो कारजाले में या पत्र पहुचा ही नहीं था उधा दरभंगा SSB बाबू राम ने कहा है कि सोसल मेडिया के माध्यम से या पता चला है कि मुके सहनी ने थाना पर आरोप लगाया है कि 23 मार्च को थाना के द्वारा टैंपू जब्त किया गया था और इतना समय बीत जाने के बाद भी नहीं कोई परतिबेदन एसडियो कारजाले को भेजा गया नहीं टैंपू को रिलीज किया गया थाना से इस संबंद में बात हुई S.H.O. ने बताया है कि उन्होंने जिस दिन गारी जब्त की थी उसी दिन S.D.O. कारजाले को परतिबेदन भेज दिया था इस संबंद में बिस्तित जानकाली के लिए हमने CTSP को जाच का निर्देश दिया है उन्होंने उमीद जताई है कि आज साम देर तक रिपोर्ट मिल जाएगी और अगर उन्हें पदादिकारी अस्तर से गरबरी पाई गई तो उनके विरुद कारवाई की जाएगी अब सुनिए मुकेश सहनी वह दर्भंगा SSP क्या कुछ कहते हैं साथी साथ टेम्पू चालक क्या कहते हैं करोना से बचने का मातर एक उपाई है लॉगड़न जीकेगा देश हारेगा करोना देखिए क्या है कि 23 तारीकों लॉगड़न जब 23 मार्च को हुआ था तभी एक बेक्ति अपने परिवार को लेके बाहर जा रहा था गारी से टेम्पो से तो उनको थाना के सामने में जाने से उसको रोका गया और थाना अपने कस्टड़ी में गारी को ले लिया गया और डेर महिना तक वो पिरित को थाना में घुमाते रहा और उससे पहले 15 जार रपय कर डिमांड किया अपके 12 जार वहा फिर 10 जार रपय आ हुआ कि 10 जार रपय देजेगा तब गारी छोड़ेंगे तो वो पिरित हमारे पास आया और हमने बात भी किया तो वहाँ पे ज़्यादा वो रिस्पांस ने लिया तो फिर हमने सुचा कि अगर उनको घुसी चाहिए तो हम 10 जार रपय लेके कल गये थे कि आप लिजे 10 जार रपय गारी छोड़ देजे क्योंकि थाना पे भी हम जो स चाहिए तो क्योंकि ये पिरित के पास पैसा नहीं है आज की तारीक में आप देख रहे हैं कि किस तरीके उसे देश में ये महामारी है कुरोना वाइरस इसको लेके लोगों को खाने पीने के लिए पैसा नहीं है और एक टेमपो चलाने वाले रोज का 200-300 रुपर कमाने वा कि इतनी दिनों में हमारे पास कोई भी आइंड के लिए नहीं आया और उन्होंने बताया कि प्रण के लिए आता तो हम कर देते और अगर होता भी तो 1500 पर इस मामला को लेके हमने जीपी साब को हमने लिख दिया एस पी साब को हमने लिख लिखा है देश्तिस अने को पर से मिला मैं उनको सारा चीज में हमने समझाया और बिहार सरकार मानिये मुखमंत्री की को भी हमने देजा है और मैं उमीद करता हूं कि बिहार सरकार इस पर एक्सल ले और मुझे पूरा भरोसा है कि सरकार अपना काम करेंगे और बाकी हम तो काम अपना किये हैं अभी सरकार का दे मुकरिश सहिनी जी का आरोप है थाना पर की 23 मार्श को थाना ने टेम्पो को जप्ट किया था और इतना समय बीत जाने के बाद टेम्पो को ना रिलीज किया ना ही कोई प्रतिवेदन STO पारयले को भीजा गया था थाना से इस सम्द्ध में बात हुई तो STO ने बताया कि उन्होंने इस दिन गाड़ी जप्ट की थी उसी दिन प्रतिवेदन STO को भीज दिया था इस सम्द्ध में विस्तरित जांच के लिए SITSP को निरदेश दिया है और उमीद है कि आज शाम तक उनकी जांच रिकोर्ट मिल जाएगी अगर किसी पदादीकारी के स्तर से इस सम्द्ध में गलत आचरन या किसी लापरवाही की शिकायत सिद्ध होगी तो निश्चित रुख से कड़ी कारवाई की जाएगी तो 23 तीन को लोगड़न के समय में और अभी तुम कल गए थे थाना पर क्या बोला है फैसा मंग रहा है दस बार है रप्या कोन मंग रहा है फैसा अमून सी और